नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं Manchaha News में आपके साथ अंकित सिंह चौहान। शाम की बड़ी खबरों के साथ ही आपका स्वागत है और बढ़ते हैं खबरों की ओर। बताते चलो कि विराट कोहली का जो खराब फॉर्म है लगातार, अब ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि एक विश्व का सबसे बड़ा बल्लेबाज कहा जाए तो कोई दो राय नहीं होगा, लेकिन कई लगातार खराब फॉर्म के बाद अब उन पे कई सवाल खड़े हो गए हैं। आइए हम आपको इस खबर के अंदर में बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या कुछ कहा जा रहा है विराट कोहली को लेकर कि उनके शतकों की बेकरारी बढ़ गई है। बताते चलो कि विराट कोहली पिछले छः वर्षों में किसी कैलेंडर वर्ष में खेली गई तीसरी पारी तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में शतक जड़ देते थे, लेकिन वह 2020 में पहले खराब फॉर्म और अब कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण भारतीय कप्तान का इंतजार लंबा खिंच गया है। कोहली ने इस साल टेस्ट, एक दिवसीय और टी ट्वेंटी में तीनों को अगर मिलाकर देखा जाए तो कुल सोलह पारियां खेली हैं, जिनमें उनका टॉप स्कोर 89 रहा है, जो उन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेंगलुरु में 19 जनवरी को एक दिवसीय मैच में बनाया था। यही नहीं, 2010 के बाद कोहली के कैरियर में यह पहला अवसर होगा जब वह साल के दो महीनों में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सैकड़ा नहीं जमा पाए हैं। यानी कि कह सकते हैं विराट कोहली का खराब फॉर्म कहीं ना कहीं चिंता का विषय बना हुआ है। जिस तरह से विराट कोहली टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी में खेलते हुए नजर आते हैं और अपनी आक्रामकता के साथ मैदान पे बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उसका असर देखने को कम मिल रहा है। जिस तरह जिस तरह से वो खराब फॉर्म के दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन उस ऐसी कई कयासें भी लगाई जा रही है कि कोहली जल्द ही वापसी करेंगे और क्रिकेट में कुछ बड़ा करते हुए नजर आएंगे। बताते चलो कि कोहली वर्ष 2020 में अब तक घरेलू सरजमी पर श्रीलंका के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन वनडे खेले हैं, जबकि न्यूजीलैंड दौरे में उन्होंने चार टी ट्वेंटी, तीन वनडे और दो टेस्ट मैच खेले हैं। इन मैचों की सोलह पारियों में वह मात्र तिरसठ की औसत से चार सौ सत्तावन रन ही बना पाए हैं, जिसमें तीन अर्धशतक शामिल हैं। अब देखना यह होगा कि क्या आईपीएल में विराट कोहली अपनी उसी फॉर्म में खेलते हुए नजर आएंगे या फिर उनके ऊपर दबाव और भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि भारत का ऑस्ट्रेलिया दौरा है जहां पे वर्ल्ड कप खेली जानी है और वर्ल्ड कप में विराट कोहली क्या कुछ करते हुए नजर आएंगे यह देखने वाली बात होगी। अगर कोहली के शतकों का जिक्र कर लिया जाए तो उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अभी तक सत्तर शतक जड़ चुके हैं, जिनमें से आधे से अधिक छत्तीस शतक उन्होंने पिछले चार वर्षों में यानी कि 2016 से 2019 के बीच में लगाए हैं। तो साफ तौर पर यह देखा जा रहा है कि क्या विराट कोहली फॉर्म में लौटेंगे या फिर लगातार दबाव की वजह से विराट कोहली का पिछला फॉर्म ही बरकरार रहेगा। लेकिन ऐसी कई कयास लगाई जा रही है कि विराट कोहली जल्द ही फॉर्म में वापसी करेंगे और टीम इंडिया और भारत के लिए कुछ नया करते हुए मैदान पर नजर आएंगे। इसी प्रकार और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।